वर्ग के आंत्रिक कोणों में कुल के कुल जोड तथा त्रीकोण के आंत्रिक कोणों के कुल जोड क्या अंतर कितना होगा अब किस चीज का है वर्ग वर्ग मतलब स्क्यर स्क्यर क्या होता है स्क्यर होता है जिसकी चारो साइडें यानि कि चारो दिशाओं से वो बराबर हो न तो इसको हम square बोलते हैं यानि कि ये चारो side से क्या होगा equal होगा इसकी भुजाएं यानि कि sides जो हैं both sides सभी equal होंगी अगर ये equal होती है तो आगे पुछा है कोणों के कुल जोड तथा three cone के आंत्रिक कोणों का अंतर जो इसके अंदर के कोण है वो कितने हैं तो इसके कोण जो है वो 90 degree के हैं क्योंकि ये perpendicular होता है ऐसे तो ये 90 degree का हुआ ठीक है मेरे प्यारे बच्चों और इन्होंने बोला है three cone three cone मतलब तीन cone और आपको ये मालूम है कि जो तीन cone का योग जो होता है वो होता है 180 के राबर तो अब इन्होंने आंत्रिक कोणों के कुल जोड का अंतर पूछा है तो इनका अंतर कितना हो जाएगा डिफरेंस कितना हो जाएगा तो 300 देखो एक ये तो 90 है एक साइड का अंदर का इ 1, 2, 3, 4, 4 cone हो गये 90, 90, 90 और 90 ठीक है मेरे प्यारे बच्चो सभी सभी अपना अंसर सर मैच कर लिजिएगा options चाहिए हैं तो मैं options दे देता हूँ आपको साथ नहीं ठीक है देख लीजेगा आपना मैं तो समझा रहा हूँ मैं आपको इसी साब से बताऊँगा 90-90-90 कितना होगे total 4 होगे नौच आपके 36 यानकि 360 डिगरी इसका आंत्रिक कोन निकला और इसका निकला मैंने बता दिया था पहले ही तीनों एंगल का यानकि तरी भुज का आंत्रिक कोन होता है 180 तो 180 को 360 से ही less कर देंगे तो कितना आजाएगा 180 ही आजाएगा तो B option जो है वो इसकी सही option रहेगी correct option रहेगी मेरे प्यारे बच्चों यह देख लिए B option जो है वो इसकी सही जाहिन दोस्तों स्वागत है आपका विजे पता एजूकेशन पालम कूर के online platform पर जिसमें में लेकर आया हूँ आज आपके लिए हिमाचल परदेश के पटवारी के 2012 के questions जो की 2012 में यानि कि कि किस परकार के questions आये थे math section के यानि कि गनित के आपको जैसे की आपको 25 questions है पटवारी के वो मैं आपको one by one पूरे समझाओंगा और आप इनको एक बार जुरूर notice कर लीजिए note कर लीजिए कहीं पे क्योंकि आपके ये काम आने वाले questions है और ये questions जो होते हैं ये बार बार repeat हो जाते हैं तो क्या पता कोई एक question आपको यहां से ही repeat हो जाए और फटा फटा अपनी तयारी कर सकते हैं अगर आपको ये ही वीडियो दुबारा से देखनी हो तो आप एक तो हमारे play store से भी जा सकते हैं play store में अगर आपको जाना है तो विजेपत government exam preparation app विजेपत government exam preparation app को आपको download करना है play store से और वहां से आप जो है हमारे video यानकी free classes sections में जाकर भी ये class जो है वो दुबारा से देख सकते हैं हमारी इसी app में आपको daily के current affairs दिये जा रहे हैं free of post और daily के साथ में ही हमारी test series है paid courses भी है और इसी परकार से quiz है जो की अलग-अलग sections में हम cover up कर रहे हैं तो आप इनको लगाईए त्यारी करिए हमारे साथ विजे पत government exam preparation app के साथ चलो ज़्यादा समय ना waste करता हूँ मैं आपका और हम फड़ा फड़ जो है questions की तरफ जो है वो start करते हैं तो first question की तरफ चलते हैं और उससे जाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ यह 844 पोस्टे जो है वो निकलने वाली है आपकी हमाचर परदेश की ठीक है तो उसकी मैंने आपको last notification बता चुका हूँ तो first question जो है वो आपका ये रहा कि 6 वर्षों में कितने सब्ता होते हैं बहुत ही अच्छा क्वेशन है चे वर्षों में कितने सब्ता ہوتे हैं इसको कैसे question को करेंगे अब आपको मालूम है कि 6 वर्ष यह निकि 6 वर्ष मतलब आप समझ पा रहे हैं 6 महीने की बात की जा रही है 6 महीने में छे वर्षों में कितने सफता होते हैं अब अंसर तो ये हैं आप अपनी options लगाते हैं जो भी हमारे live sessions को देख रहे हैं साथ-साथ में अपना trial कर सकते हैं कि मुझे या मेरे questions कितने सही हो रहे हैं साथ-साथ में लगाई ये अपने-अपने answers ठीक है मैं आपको detail भी समझाऊंगा देखिए 6 वर्षों के लिए पूछा है तो एक वर्ष में जो हैं वो कितने दिन होते हैं 365 दिन होते हैं तो 6 वर्ष में कितने होंगे तो 6 को हम 365 से multiply कर देंगे तो 6 को 365 से multiply किया तो कितना आ गया 2190 कितने हो गए 2190 दिन हो गए ठीक है मेरे प्यारे बच्चों अब इहोंने आगे पूछाता सफता हमें कितने होंगे छे वर्षों में कितने सफता होते हैं अब हमने यह पता लग गया कि 6 वर्षों में इतने हैं ठीक है इतने दिन हैं सफता निकालने हैं तो divided by 7 कर दिजेंगे यानि कि 7 से इसको भाग कर जिए 7 से किया तो कितना आएगा 7 है 21 साथ एकम साथ आगे 10 गए साथ एकम साथ पॉइंट फिर कितने गए 3 तो कितना आगया 8 लबबद आपके आगे यह एक्स्टेंड हो जाता है तो 312 311 बारा आप्शन होनी चाहिए यह है C option is the correct option तो इस परकार से यह इसका हल रहेगा C option यहाँ पर भी अंसर दे दिया है C option जो है वो सही अंसर है आपका अगला प्रशन है आपका साथ साथ में क्राए करिएगा कि एक वर्ग के आंत्रिक कोणों में कुल के कुल जोड तथा त्रीकोण के आंत्रिक कोणों के कुल जोड क्या अंतर कितना होगा अब किस चीज का है वर्ग वर्ग मतलब square square क्या होता है square होता है जिसकी चारो साइडे यानि कि चारो दिशाओं से वो बराबर हो ना तो इसको हम square बोलते हैं यानि कि ये चारो कोणों का अंतर जो इसके अंदर के कोण है वो कितने हैं तो इसके कोण जो है वो 90 डिगरी के हैं क्योंकि ये प्रपेंडिकुलर होता है ऐसे तो ये 90 डिगरी का हुआ ठीक है मेरे प्यारे बच्चों और इन्होंने बोला है त्री कोण मतलब तीन कोण और आपको ये मालूम है कि जो तीन कोणों का योग जो होता है वो होता है 180 के मराबर तो अब इन्होंने आंतरी कोणों के कुल जोड का अंतर पूछा है तो इनका अंतर कितना हो जाएगा डिफरेंस कितना हो जाएगा तो 300 देखो एक ये तो नब तीन, चार, चार कोन होगे न, नबे, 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 और नबे, ठीक है मेरे प्यारे बच्चो, सभी सभी अपना अंसर सर मैच कर लीजिएगा, आप्शन्स चाहिए हैं, तो मैं आप्शन्स दे देता हूँ, आपको साथ नहीं, ठीक है, देख लीजिएगा अपना, मैं तो आद यह था पहले ही, तीनों एंगल का आएंगी, तीनी बुझ का आंत्री कोन होता है, 180, तो 180 को 360 से ही less कर देंगे, तो कितना आजाएगा, 180 ही आजाएगा, तो B option जो है, वो इसकी सही option रहेगी, correct option रहेगी, मेरे प्यारे बच्चो, यह देखिए, B option जो है, वो इसकी सही option रहेगी, तो इस परकार से यह questions होंगे, जो कि details wise मैं आपको साथ साथ में बता रहा हूँ, तो आप साथ साथ में इनको perfect कर लीजिए, और आप अपना भी answer, comment करना न बूले, छोड़े नहीं, अगले question की तरफ चलते हैं, question आपके सामने आ चुका है, options भी मैंने साथ में दे चलते हैं इस बाद, बुला, यदि असी विधियार थी कि कक्षा में खिलाडी तथा, sorry, लड़कीयों तथा लड़कों, खिलाडी में Back बोल दिया, लड़कीयों और लड़कों की संख्या का अनुपात, 4 OR 6 है, तो कक्षा में लड़कीयों की संख्या कितनी है, लड़कीयो की पूछी है ठीक है तो अब हम क्या बोलते हैं कि अनुपाद कितना दिया है चार और छे का सभी कुमेंट करिएगा अपना अंसर दीजिएगा कोई वो नहीं है कि आपने अंसर नहीं करना है आप अपना अंसर करिए उसके बाद दन आप्टर दन मेरा भी मैच करिए अगर आपको कोशन नहीं आता है तो उसको नोट भी करिए चार अनुपात छे है अब इनका यहां पर दिया है असी असी जो वो क्या दिया है याने कि इन दोनों का जोड जो है चार दस तो दस एक्स जो है वह हमारा याने कि यह जो अनुपात का जो कुल है वो यानि कि कुल संख्या के बराबर है मैं फिर से समझा देता हूँ जो बचों अगर आपके पास अनुपात दिया है और अनुपात में आपके पास किसी भी संख्या का अंतर की बात के ही हो, योग की बात की हो गुणन फल की बात के हो टोटल है तो हमने अनुपात का भी टोटल करना है जो की 80 के ही बराबर होगा तो हमारा यानि की X की वल्य कितनी आ जाएगी 8 आ जाएगी तो मेरे प्यारे लाड़ लो इनको आपस में इसमें मल्टिप्लाई कर दो तो कितना हो गया 8 चौके 32 और 8 चौके 48 तो एक क्लास में जो है अब पूछा था लड़कियों की संख्याद क्योंकि लड़कियां पहले हैं तो ये गल्स हुई ये boys होई, तो लड़कियों की संख्या कितनी होई, बत्तिस, तो बत्तिस जो है, वो आपका सही हल रहेगा, तो इस परकार से आपको ये paper में, एक minute में ये question हो जाने वाला question है, और अराम से हो जाएगा, बस थोड़ा सा मैं आपको detail में समझा रहा हो, हो सकता है, मेरा समय जो है, वो एक minute से जादा चले जाए, मगर मैं आपको बता दूँ कि प्रक्टिस करेंगे, तो एक minute से कम समय लेगा ये, इसी परकार से अगर अंतर दिया होता तो हम इनको minus करते, गुन फल दिया होता तो हम इसे product में लेते हैं, नेस्ट question की तरफ चलेंगे हम, इसका answer भी ये देखी, बत्तिस ही दिया है, next question था, जो की formula based है, ये बहुत ही simple सवाल आया था, 2012 का है ये भीया, 2012 हम इसी परकार से 13, 14, 15 सभी लगाएंगे इसी channel पे, विजेपत defense education के जो, जो की हमने अब नाम चेंज किया है, विजेपत government exam preparation के लिए रख दिया है, क्योंकि change इसलिए किया है, क्योंकि कुछ बच्चों का बोलना था कि सरा आप defense का ही आप teach करते होंगे, तो हम defense का नहीं है, कोई भी government exam होगी, हम उसकी preparation के लिए, आपके लिए ततपर आकर आपको one to one भी देंगे, तो इसमें ये दिया था a minus b का whole square, तो a minus b का whole square का formula क्या होता है, तो a square minus लगा है, इसलिए minus का आएगा, पहली option देखू a square minus b square, ये formula ही पूछ दिया था, इसका formula होता a minus b, और a plus b होता है, ये option इस question के गलत है, अच्छा, ये दिया है, आपका a square minus b square minus to a b, ये भी आपका option गलत है, अगर इस option की बात करों, तो ये है a square minus, minus नहीं होता है मेरे लाड़ो, उस वज़े से ये mistake हो रहा है, c option जो है वो इसकी correct option रहेगी, तो c option जो है, वो इसकी सही option है, तो ये आपके सामने आ चुका है, c option को ही, सही option खहराया गया है, अगले question की तरफ चलते हैं हम, जो की question पूछा है, ये किसके बराबर है, बहुत ही simple, मैं आपको बोलू, 2012 12, 15, 15, 16 तक तो हमारे paper के कई questions, बहुत basic question आते थे, जब पटवारी के लिए निकलते थे, अब level हर बक्त बदल रहा है, तो मैं ये कहूँगा, कि आप हमारी videos को देखते रहे हैं, हम levels को उठा कर आपको questions को दे रहे हैं, 2012 मैं देखी, आपको क्या simple से question आये थे, तीन का square, दो का square, क्या है ये question, answer आप अपना, टैली कर सकते हैं, कि आपका answer match हुआ कि नहीं हुआ, दो का square, तीन का square, क्यासे करेंगे, तीन का square, सीधा यहीं पर कर देते हैं, नौ, चार, चार, 27, तो कितना हो गया, नौ, चौके, 36, माइनस, 4, जमा, 27, 36 मैं से 4 गए, बात गया गया, 8, 9, 3, 2, 5, 59, तो B option जो है, वो इसकी सही option रहेगी, तो यह इस परकार से बहुत ही simple सवाल था, तो यह देख सकते हैं, 59 नंबर, 59 ही हमने answer निकाला है, next question की तरफ चलते हैं, question है आपका, जो कि वरिक्ष की पतियों, मैंसे एक पत्ती, मैंने वरिक्ष की पत्तियों मैंसे, पंक्ती मैंसे एक वरिक्ष किसी भी, छोर से, पांच में स्थान पर है, तो उस पंक्ती में कुल, कितने वरिक्ष हैं, आप अपना comment करिएगा, आप answer match करिए, कि आपका answer जो है, वो match हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, जरूर देखिएगा, तो अब यहाँ पर क्या कहा है, एक वरिक्षों की पंक्ती में, एक वरिक्ष किसी भी छोर से, पांच में स्थान पर है, यानि कि आप अगर left से बात करते हैं, या right से, तो यहाँ पर एक three है, ठीक है, फिफ्थ पुजीशन पर, ठीक है, उस पंक्ती में कुल कितने पेड़ हैं, अब पांच में पर है, इधर से भी, उधर से भी, अब ये question जो है, वो option पर depend करता है, ठीक है, एक पेड़ तो यहाँ पर हो गया, पांच में स्थान पर, अब देखिए, यहाँ पर options क्या दीए है, यहाँ पर दीए है 8, अब पेड़ के इधर भी बराबर है, इधर भी बराबर है, अगर मैं बोलता हूँ पहली option, तो total 8 हुए, तो 8 इधर और इधर बराबर कैसे हो सकते हैं, अगर चार होंगे, इधर भी चार होंगे, तो तो 8 हो गए, ठीक है, मगर यह तो सिदा बीच में एक आगए, तो 9, इसलिए B, A option जो है, वो गरत हो गए, अच्छा, 10 को लेके चलें, तो 5 इधर हुए, 5 इधर हुए, तो कितने हो गए, 10 और 1, 11, ठीक है, तो यह भी, 5 पांच, 10 और 1, 11 ग्यारा भी चल सकता है, पर 10 नहीं चल सकता है, यह भी गरत हो गया, अब यहां पर आते हैं, 9 पर, तो इसमें 9 पर चलते हैं, तो यहां पर भी 4 हैं, यहां पर भी 4 हैं, 8 होगे, चार-चार-चार-चार और 1, 9, तो इस पूरी में 9 भी चलता है, और, 5, 5, 10 होगे, और 1, 11 होगे, तो अब इन्होंने हमें पूर लटा था, कि कुल व्रिक्ष कितने हैं, तो यह दो आप्शन्स इस क्वेशन में उस वक्त आई थी, तो इस दिए दोनों आप्शन्स जो हैं, वो कॉरेक्ट आप्शन्स जाएंगे, 9 और 11, 9 और 11 जो हैं, यह इसकी सही अंसर रहेगा, यहाँ पर हमने मेंशन जो है, वो 9 को किया था, पर 9 और 11, दोनों आपके अंसर रहेंगे, अगले क्वेशन की चर्फ चलते हैं, आपके पास आप्शन्स आ चुकी हैं, एक खेट की लंबाई, 25 मीटर तथा चोड़ाई, 80 मीटर है, खेट के चारों और, 2 मीटर चोड़ा रास्ता है, रास्ते का शित्रफल निकाली है, बहुत अच्छा हैं, एक आयतकार है, जिसकी लंबाई 25 मीटर, चोड़ाई 20 मीटर है, खेट के चारों और, यानि कि इसके बाहर, 2 मीटर चोड़ा रास्ता है, यानि कि यहां पर 2 मीटर चोड़ा रास्ता है, ठीक है बच्छों, 2 मीटर चोड़ा रास्ता है, तो आप समझ रहें दो मीटर यहां से भी है यहां से भी है, तो इसकी जो लेंथ है, जो मैंने यह 25 लिखा था, ठीक है बचो तो इसको मैं अंदर लिख देता हूँ, आपको थोड़ा आइडिया लग जाए, तो यह 25 है, यहां से भी 2, यहां से भी 2, तो 2 कितने होगे, 4 हो जाएगी इसकी 24 तो इस परकार से अब पूरे शित्र फल्क में से हम अंदर का शित्र फल्क माइनस कर देते हैं तो आपका ये साइड का रास्ते का जो है शित्र फल्क रह जाएगा तो यानि कि 29 गुणा 24 माइनस 25 गुणा 20 ठीक है मेरे प्यारे बच्चों तो अब इसको आपस में मल्टिप्लाई कर लेते हैं तो कितना हो गया 24 को 29 से मल्टिप्लाई करिएंगे तो क्या आएगा आपका 696 माइनस 25 को इससे किया तो 25 नहीं 50 500 तो टोटल आपका आगया 196 स्क्यार मीटर ठीक है और आपके पास ऑप्शन D मैच हो गई है तो D के साथ हमारा अंसर जाएगा तो आपका अंसर क्या गया आपने अपना चेक किया अगर किया तो आपका क्या अंसर ये आया है अगर आया है तो बिल्कुल सही है चलो चेक करते हैं अंसर बिल्कुल सही आया है हमारा आप भी अपना कोमेंट करिएगा आपका अंसर अगर सही आ रहे हैं तो सौ लड़कों और असी लड़कियों ने एक प्रिक्षा में भाग लिया जिसमें साट प्रतीशत लड़के तथा चालिस प्रतीशत लड़कियां उतीरण हुए प्रिक्षा में फेल होने वाले विद्धिहार्थियों की संख्या कितनी थी कि फेल कितने हुए हैं वो निकालना है अब वाइस कितने थे वाइस थे सौ गर्ल्स कितनी थी असी थी अब जिसमें प्रिक्षा में भाग कितने ने लिए था साट परसेंट लड़के थे तो आपने क्या करना है आपने कुछ नहीं करना है 60% लड़के और 40% लड़किया पास हुई हैं उतीरण हुए हैं और इन्होंने हमसे पूछे कौन है फेल होने वाले कौन से पूछे हैं बच्चो फेल होने वाले विध्यारती पूछे हैं तो आप पास वालों का यानि कि फेल यानि कि फेल वाले कितने हुए बॉइस वो हुए 40% तो गर्ल्स कितनी हुई फेल 40 पस पास थी तो 60 फेल हो गए ठीक है हमने फेल फेल पूरे निकाल दिये हैं तो कितना हो गए आपका ये दोनों फेल फेल निकल चुके हैं चाहे लड़कियां हों चाहे लड़के हों ठीक है अब प्रिक्षा में फेल विध्यारतियों की प्रतिशत मात्रा कितनी है तो अब ये निकालना है बहुत ही सिंपल सवाल है ठीक है तो गर्ल्स जो लड़के 40 और जो 40 प्रतिशत लड़कियां उतीर्ण हुई थी तो फेल इतने हुए थे ठीक है तो अब गर्ल्स कितनी पास हुई थी 40 पास हुई थी तो आप वैसे भी निकाल सकते हैं 80 का 40 प्रेसंट ले लो 80 का 40 प्रेसंट 40 बटा 100 आर चोके 32 यानि कि 32 लड़कियां जो है वो क्या हुई थी वो पास हुई थी 80 में से ठीक है तो 80 में से 32 less कर दो कितना रह गया क्योंकि मैं ये question अभी इसलिए बदल दिया क्योंकि उन्हें सिर्फ फेल वाले विध्यारती पूछे हैं 32 में से 80 गये तो कितने रह गये 48 48 लड़कियां आ गई जो फेल हुई थी और लड़के कितने थे तो उस लड़के जो है हमारे 60 ले लो 100 का 60 पतीशत 100 से 100 गया तो 60 ही आ गया ठीक है तो 60 प्रसेंट पास हुए तो 40 क्या हुए अगर नहीं समझा रहा तो फिर से देख लो हमारे लड़कों की संख्या कितनी थी 100 100 प्रसेंट लड़कों की संख्या थी फेल हमने ऐसे भी बताएं 40 बटा 100 100 से 100 गया फिर से 40 आगे किसी भी तरीके से आप कर सकते हूँ तो 40 लड़के आगे 48 लड़के आगे और इन दोनों को आपने प्लस कर देना था तो 88 88 तो 88 वध्यारती जो है इस प्रिक्षा में जो है वो अनुतीर्ण रहे हैं तो ये इसका हल था 2-3 मैथर से मैंने इस को किया है अब भी इसको ट्राइ करिएगा इस देखिया 88 आप्शन आ चुकी है अगला कोशन है आप ट्राइ करिए बहुत ही उंदा कोशन है मैंने ये अपनी वीडियोस में जो है एज चक्टर पढ़ाया था तब भी इसकी मैंने ट्रिक दी थी बच्चों को आप इस ट्रिक को अपनाईए मेरी ट्रिक्स को करिए आपको डेफिनिटी ये कोशन जो है वो clear हो जाएंगे आपके इसकी ट्रिक क्या दी थी मैंने आपको देखिए अनीता सुनीता की वरतमान आयू का अनुपात पांच अनुपात नो है मैंने कैसे बताया था आपको पांच अनुपात नो लिख लीजिए तीन वर्ष पस्चात दो अनुपात तीन हो जाएगा कितना हो जाएगा दो अनुपात तीन और अनीता की वर्तमान आयू पूछिए ठीकै मेरे प्यारे बच्चों बहुत ही सिंपल है अनीता अनीता यनि की first ए मैं अनीता की ही निकालूँगा paper में हमारे पास इतना time नहीं होता है कि हम सब की I.U. निकाले हैं आएक एक को तो कि हमें तो सिर्फ option से मतलब है मेरे पैरे बचो तो इसलिए आप option से मतलब हैं तो हम direct answer ही निकालेंगे देखे 5 लिख दिया ठीक है ये अनिता का अनुपात जो year है वो लिख देना है आपने बदला हुआ अनुपात यानि कि जो बाद में अनुपात बनता है ये बदला हुआ अनुपात लिखता है इसको आपस में माइनस कर दीजिए negative नहीं आना चाहिए और जैसे भी करिए है 9,15, 15 तो एफारा माईनस पंदरा तो कितना आ गया फांस थी ये पंदरा यहां से तो एक बचा और यहां से आया 3 तीन हे कम तीन पढ़ ञाल से उमर जो आई है वो पांज साल आई है पांच साल और यहां पर भी option है पांच साल तो देखिए मेरी trick बहुत अच्छी रहेगी आपके लिए मेरे प्यारे बचों इस trick को अपनाई है और इस trick से एक minute में question जो है वो आपका हो जाएगा तो इसका answer भी देख लिजिए पांच साल जो है वो सही answer रहेगा अगले सवाल की options है बहुत ही देखिए फिर से बहुत simple सवाल आयते थे अब level जो है वो बहुत उठ चुका है यदि हम 0.1 को 0.01 से गुना करें तो क्या उत्तर होगा देखो अब 1 से गुना करेंगे यहां पर point ह तो बस 1 से गुना करते हैं तो same ही चीज आती है 001 आयाएगा point 001 A option एक मिनट से भी कम option अगर नहीं लग रहा है पता फिर भी बता देता हूं इसको दुबारा बता देता हूं 1 over 10 कर लो मेरे प्यारे बच्चों 1 over 100 कर लिया तो उपर 1 यह उपर वाला उपर वाले को multiply करेगा 1 आया और नीचे और नीचे और नीचे को multiply करेगा तो कितना आयागा 1000 वान लिको नीचे कितने 0 है 1 2 3 1 2 3 तो यह भी कर सकते हो अब तो यह A option जो है वो इसकी correct option थी next question की तरफ चलते हैं जनसंख्या के ऊपर आधारिच प्रशन है ठीक है 37,500 जनसंख्या है question पढ़ लेते हैं एक नगर की जनसंख्या प्रती वर्ष चार वर्ष प्रतीशत वृद्धी होती है यदि नगर की वर्तमान जनसंख्या इतनी है तो दो वर्ष की जनसंख्या का कितनी होगी यानि कि दो वर्ष बाद उनकी जनसंख्या निकाले इसको हमने compound interest के question से भी कर सकते हैं ठीक है मेरे प्यारे बच्चों और दूसरा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने जितने time का पूछा है हम direct भी कर सकते हैं ठीक है अब आपके उपर depend है आप कैसे करना चाहते है इस question को ठीक है तो दो वर्ष का बोला है चार प्रसेंट से बोला हुआ है तो आप उस तरीके से करना है उस तरीके से कर लीजिए और नहीं है तो वैं आपको एक और बताता हूँ 37,500 कितने साल के लिए बोला है दो साल के लिए 4% है 4% मतलब 104 बटा 100 मुणा 104 बटा 100 अगर 5% होता तो हम क्या लिखते है 105 बटा 100 105 बटा 100 बस अब इसको काट लो 2510 0 2510 224 2510 सुरी 2 से नहीं हाँ 2 से चल रहेगा दो दुनी 4 2510 2510 दो दुनी 4 25 पांच से कारते हैं 55 25 5 सत्य 35 5 25 पांच से चलेगा 5 एकम 5 25 तो 15 गुणा 52 गुणा 52 कितना हो जाएगा 27 0 4 इसको इससे मल्टिप्लाई कर लो तो क्या आ जाएगा 40,560 40,560 यह मैंने कैसे निका रहा था 5 के 20 20 का जीरो लिया था तो मेरे पास दो ऑप्शन आ गे थी मगर यहां पर बहुत जादा 0 थे इसनी मैंने निगलेक्ट किया 5 इसके बाद नहीं आ रहा था क्योंकि यहां पर आगे 0 है तो 5 चौके 20 20 आ रहे हैं तो फिर मैंने यह उप्शन उठाई थी ठीक है आप कल्कुलेट कर सकते हो कि ऑप्शन क्या है पर चलो देखते हैं ऑप्शन ओ सही है ऑप्शन भी तो ऑप्शन सी जो है वो इसकी कोरेक्ट ऑप्शन निकली है आपकी ऑप्शन क्या आई आप जरूर चेक करके बताईएगा next question की तरफ चलते हैं options आपके सामने आ चुके हैं मैं ज्यादा टाइम नहीं आपका waste कर रहा हूँ that question पे question समझाए जा रहा हूँ एक संख्या का पाँच मा भाग 19 है इस संख्या का 42 पर्तिश्यत कितना होगा 42% निकालना है पाँच मा भाग मतलब एक वटा 5 एक वटा पाँच मा भाग कुल भाग का ब्राबर है 19 के हाँ 19 के ठीक हैं तो इसका मतलब यह उल्टा हो जाएगा X is equal to 19 कुणा 5 कितना हो गया 95 पंच्यानवे एक्स के वली कितनी आगई 95 आगई अब आपको वो लहे इस संख्या का प्रतीशत कितने निका लिए यानि कि 42 प्रतीशत पुछा है 95 का तो 95 का 42 प्रतीशत यानि कि बटा 100 5 से कार दो 5 दुनी 10 0 आ गया 5 एक 5 पंच 15 पंतालिस दो दुनी 2 एकम दो दो दुनी 4 दो एकम दो 19 और 21 प्वाइंट्स में ही हैं यहां पर देख सकते हो आप क्वेशन ठीक हैं तो प्वाइंट्स में आप निकालिए इसको 19 को मल्टिप्लाई कर लीजिए 21 से 19 को 21 से कैसे करेंगे 9 यह आ गया यह आ गया 9 के आगे 10 11 1 2 3 तिन सो 19 पॉइंट चार यह एक पॉइंट 31 पॉइंट 9 31 पॉइंट 9 ऑप्शन में नहीं है ऑप्शन ही नहीं है 9 एकम 9 आ गया एक यह क्या है 9 11 19 यह आना था 9 आना था 9 49 पॉइंट 9 ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन आएगी कि ऑप्शन आनी थी यहां पर मिस्टेक मल्टिप्लाई में किया था मैंने मल्टिप्लाई कर रहा था और कुछ नहीं है तो यह इसका फल रहेगा मैच करते हैं अंसर अपना तो तालिस पॉइंट 9 ही अंसर आया है क्राए विक्राए है लाभ हानी का क्वेशन बहुत बार आता है देखिए एक बार फॉर्मूलाई पूछ लिया है यदि विक्राए मुल्ले हो तो यानि कि ग्रेटर देन लेस देन का पूछ लिया हो तो हमें लाभ होगा या हानी होगी question में पूछा है तो क्या होगा तो इसका अंसर जो है वो हानी होगी हानी क्यों होगी देखिए विक्राए मुल्ले यानि कि कम हो गया है क्राए मुल्ले से यानि कि cost price अगर आपने 100 और पे की चीज है ठीक है उसको आप 80 रुपे में बेच देते हो तो ये चीज विक्राए अधिक मुल्ले बेचना होगा अगर यूं होता तो यानि कि आपका लाब होता तो इसलिए हानी जो होती ये option जो है वो correct option रहेगी इसकी next question की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये हमारी जो series चली हुई है वो है हिमाचर परदेश पटवारी exams की और हम ये आपके लिए लेकर आये थे जो ये सभी questions तो आपको ये कैसे questions लग रहे हैं आप अपना जो है हमें जरूर सुझाब दें comment box में जो हम इसको और अच्छा कर पाएं और आपको ये questions कैसे लगें ये जरूर हमें बताईएगा आगे चलते हैं हमें questions के साथ में options आपके सामने आ चुकी हैं अपना trial करना न छोड़े अमित 27 सेकंड 100 मीटर दोड़ता है और चमन 30 सेकंड में ये दूरी तै करता है अमित चमन को कितने मीटर से प्राजित करता है अब ये निकालना है आपको प्राजित कितने मीटर से करेगा ठीक है 27 सेकंड 27 सेकंड में 100 मीटर दोड़ता है ठीक है तो 27 सेकंड में कितना दोड़ता है 100 मीटर ठीक है और दूसरा कितने में तोड़ता है बुला वही दूरी तै करता है तो अब बोला है कि अमित चमन को कितने मीटर की दूरी में तै करेगा तो अब देखो, पूछा किसके बारे में था, अमित चमन को, अमित का पूछा है, चमन से, इसलिए मैं सीधा लूँगा, 27 बटा 30, गुणा, तो कर लो, गैलकुलेट, 0 से 0 किया, 3, 3, 27, 9 से किया, 90, तो 90 मीटर का डिफरेंस आ रहा है, मेरे मैं, 90, चक करिएगा आप, 90 ही है, 90 मीटर आ गया, हाँ, बिल्कुल सही है, और वो कितने मीटर दोड़ता है, 100 मीटर, तो जो दोड़ा था, वो 90 मीटर दोड़ा था, डिफरेंस कितने का आया, 10 मीटर का, कितने का आया पेटा, 10 मीटर का, तो B option जो है, वो सही option मानी जाएगी, इस तरीके से ये question होना था, और 10 मीटर ही आपका answer, यहाँ पर बताया भी गया था, next question की तरफ start करते हैं, यह है factorization का, related और दूसरा calculation related है, बहुत ही simple है, मैं आपको बताओ, तो इसकी trick भी रहती है, trick क्या रहती है, आप 18 को कमा ले लो, जल्दी से जल्दी जब paper में करना होता है, तो 19 माइनस 17, तो क्योंकि हमने क्या करना होता है, पेपर में, 17 क्या गया कि 18 और 19 दो, 18 दो 19 च्छतिस, तो क्या होता है कि paper में हमारे पास time नहीं होता है, और फिर हम confuse हो जाते हैं, तो इसलिए आप daily जब हमारे साथ set लगाएंगे, तो आपको practice हो जाएगी, अंसर आ गया था, तो यदि एक वृत की का ब्यास, ब्यास क्या होता है, diameter, ठीक है, एक वृत है, उसका ब्यास जो है, वो अठारा है, सारी, चौदा है, तो radius कितना हुआ, साथ साथ का, ठीक है, तो उसकी प्रिधी ग्याद करे, प्रिधी मतलब parameter of the circle, ठीक है, तो parameter निकालना है, circle का, तो कैसे निकलेंगे, यहने, formula याद होना जरूरी है, तो 2 pi r होता है, 2 pi का मतलब 22 over 7 होता है, r, radius, जो मैंने 7 नहीं काल ही चुपा था, 7 से 7 गया था, 44, देख सकते हो, आप कितने simple सवाल आये थे, 2012 का paper है, यह 2012 बच्चों, 2012 को छाप दिया है, आप एक बार practice कर लीजिए, पिछले सालों का paper देखने की, जरूरत नहीं पड़ेगी, आप हमारे साथ बस बने रहे हैं इसी channel पर, वीडियो को अपने friends में भी share करिएगा, कि जिन्होंने नहीं देखा है, कि paper कैसा आता है, बहुत से डरे पड़े हैं, कि भी आप paper पता नहीं कैसा आएगा, बहुत simple सा paper आया है, सेंटीमीटर, अगला question है, यह इसकी options हैं, कि पांच, साथ, अप्टू सोन, ऐसे नो, ठीक है, तेरा का ओसत दस है, तो डैश मुल कितना होगा, तो आपने कुछ नहीं करना है, यानि कि X की मान पूछा है, यानि कि total मुल पूछा है, तो कुछ नहीं है, पांच, साथ, अप्टू तेरा तक, पांच, साथ, ठीक है, यह आपको इससे यह पता लग रहा होगा, कि बीच में miss है, यह चीज निकालने हैं, ठीक है, तो प्लस X, प्लस 9, प्लस 13, total संख्या हैं कितनी हैं, वैलिउस कितनी हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, तो वैलिउस कितनी हैं, पांच, इक्वल तू दस, यानि कि कुल संख्याओं का योग, ओवर पुल संख्या हैं, यह होता है, और एबरेज का, तो यह से मल्टिप्लाई किये, तो total हो गया, पचास, ठीक है, और कितना हो गया, तेरा, तेरा में अगर साथ डाले तो हो गया, आपका 20, ठीक है, बीस में 29, 29 में यह डाले तो, पांच, चौतिस, यह दूसी साइट जाएगा, पचास माइनस चौतिस, तो कितना रह गया, दस वो होगे छे, सोला सोला आप्षिन आपकी सही आप्षिन रहेगी ये हैं क्वेश्चन पटवारी का पेपर, हुआ बना दिया है सभी ने, कुछ नहीं है 2012 में हुआ नहीं है बहुत सिंपल पेपर आता है पटवारी का बस तैयारी करने की जलस अंदर जनून चाहिए मेरे प्यारे बच्चो, जनून पैदा करो अपने अंदर सोला अगले क्वेश्चन की तरफ चलते है क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है जिसमें बोला है चार अंकों की अधिक्तम संख्या और तीन अंकों की नियुनतम संख्या का अंतर क्या है अधिक्तम यानि कि कितने की है चार अंकों की आंकडों या अंकों एकी बात है चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन होती है नो, नो, नो और तीन अंकों की नियुनतम संख्या नियुन्तम हुई आपकी छोटी यानि की 100 ठीक है तो 100 हुई उसके बाद जो आएगी वो तो फिर उससे उपर चले आएगी सबसे छोटी होती है तो उससे उपर की आएगी 101 ऐसे करके फिर हमारी 3 तक की बड़ी हो जाती है सबसे छोटी है उससे छोटी जो है वो 99 हुई दो डिजिट हुई उसके बाद शुरू होती है वो 3 डिजिट होती है तो इन दोनों का अंतर पूचा है डिफरेंस यानि की माइनस करना है 9 या गया 9 या गया 8 और ठीक है मेरे प्यारे बच्चों तो आपका अंसर जो है वो मैच हो रहा है 9 8 ये ऑप्शन के साथ जा रहे है बहुत ही सिंपल सवाल आया था आपके पस ये देखिए अंसर भी ये दिया हुआ है प्वेशन है दिस को दिस से भाग करने पर शित्र पर कितना प्राप्त होगा यादि कि दोनों को आपस में क्या करना था डिवाइड करना था और कुछ नहीं है ये डिवाइड करने से आपको इसका शित्र पल पूछा था तो कैसे करेंगे इसको प्वेशन को थोड़ा सा आप अपना दिमाग लगाए लग जाएगा आइडिया आपको जल्दी से ट्राइ करें भाग करना है वन वन जिरो नाइन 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 को वन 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 से तो क्या आएगा आपके पास देख सकते हैं आप एक दो तीन चार पांच पांच से करेंगे इससे जाएगा तो आपको पता है ये इससे बड़ा है उपर तो वन तो डिजिट आ गया ठीक हैं अब किसके नजदीक जाएगा आप सोचिएगा ना पता लगे तो हजार से इसको डिवाइड कर लीजिए तो भी आप कर सकते हैं मैं आपको इसका अंसर बता देता हूँ अपने अपने इसाप से आपको बता देता हूँ ठीक ये 9 जाएगा तो हजार के नजदीक बनेगा ये ऑपशन पर डिपैंड है तो हजार इसका अंसर था ठीक है पेरे प्यारे बच्चों next question की तरफ चलते है option थी आपके पास 0.5 को 0.1 से भाग दिया जाए यानि कि divide किया जाए तो परिणाम क्या होगा यानि कि क्या result होगा तो कुछ नहीं था 0.5 divided by 0.01 यानि कि 5 बटा 10 हो जाएगा इसका 1 के उपर यहां पर आ जाएगा पांच A option के साथ जाएगे कई mistake हाँ सो आना था पचास C option जो है वो correct option रहेगी C बिल्कुल सही C option जो है वो बिल्कुल सही answer आ है next question चल रहा है हमारा यदि कुछ संत्रे 5 रुपए प्रती 10 संत्रों के हिसाब से खरीद कर 10 रुपए के 5 संत्रों के हिसाब से बेचे जाए यानि कि quantity और उसका आ रहा है rate का quantity और rate का है तो आपने एक side में कर देने 5 रुपए के 10 संत्रे 5 रुपए के 10 संत्रे और 10 रुपए के 5 संत्रे 10 रुपए के 5 संत्रे multiply कितना आगया 25,10 10,100 ठीक है कितना आगया कि दोनों में कितने का आगया 25 क्या चीज नहीं कि 75 क्या चीज है देखिए ठीक है 25 की चीज हुई यह हमने इसको इससे मल्टिप्लाई ही न यानि कि CP था यह SP हुआ 25 की चीज 100 पे में बेच रहा है तो 75 रुपे का लाब हुआ अब आगे पुछा था लाब प्रतीशत ही निकालना है तो लाब प्रतीशत का क्या फॉर्मूला होता है लाब बटा कॉस्ट प्राइस इन्टू हंडर तो लाब हमारा कितना हुआ बच्चो 75 का और कॉस्ट थी उसकी 25 गुणा 100 पच्ची थी यह 75 यानि की 300 परसेंट जो है वो उसको लाब होगा D option जो है वो सही जाएगी चलो चेक करते हैं अंसर क्या है 300 परतीशत 300 परतीशत ही हमारा सही हल आ रहा है वैसे ही मैच हुए हमारे questions next question की तरफ चलते हैं question हमारा आया है शित्रफल से जुड़ा हुआ है 5 cm भुजा वाले 5 होस घन को पिगला कर बने घन का आयतन ग्याद करें घन मतलब एक Q void है आपका ये एक Q void है अब इसको इसकी 5-5 वाली साइडे हैं यानि की हर एक साइड जो है उचाए हो यहां से हो यहां से हो यानि की length breath height जो चुड़ाई होती है डबे की वैसे तो इसका यानि की पिगला कर आयतन पूछा है अब बचो आयतन पता होना जरूरी है तो आयतन का कैसे पता लगेगा क्योंकि पांचो साइडे एक्वल है तो सबसे पहले हमें इसका आयतन कैसे निकालेंगे पांच से पांचो दिये हैं length into breath into height पांच पच्चिस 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 पच्चे एक सो पच्चिस ठीक है मगर यह हुआ एक घन का इन्होंने पांच ठोस पुछे थे तो एक सो पच्चिस को पांच से गुणा कर दीजिए पांच पच्चिस दो पांच दूरी दस दो बारा एक पांच एक छे शे सो पच्चिस शे सो पच्चिस बी option तो बी option जो है वो इसके साथ जाएगी फिर भी चलो चेक कर लेते हैं और ये सही अंसर है तो ये इस परकार से आपके जो questions ने करवा रहा हूं हिमाचल परदेश पतवारी के 2012 के questions है कितने important है आपको खुद लग रहा है पता कि time to time कितने important questions जो हो रहे हैं और कितने simple paper आता है बहुत simple आ cases के ओपर अपनी तैयारी करते हो अगले question की तरफ चलते हैं ये कुछ दिशा से जुड़ा हुआ question है कई बार ये reasoning का भी question आ जाता है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि reasoning के जुड़े हुए questions जो है वो थोड़े से अटपटे भी होते हैं पर ये question का मैं आपको बत जा देता हूँ reasoning का अगर आपको study करनी हूँ पटवारी की paper की जो भी मेरे बच्चे हैं या जो भी candidates हैं त्यारी कर रहे हैं एक reasoning का आप blood relation पढ़के जाईएगा और direction इन दोनों में से आने की कई बार chances बन जाते हैं देखिए location अपने आवाज से उत्तर दिशा की ओर जाता ह ठीक हैं और चार किलोमेटर की दूरी तैक रहता है ठीक हैं अब हमें कहीं से तो start करना पड़ेगा हम initial मैं यहां से बता रहा हूँ देखिएगा यह मेरी position start करता हूँ मैं यहां से यहां पर बता रहा था तो यहीं से start करता हूँ यह मेरी home position है अब location अपने आवाज से उत्त रदीशा में जाता है उत्तर हो गया यहां पर कितना जाता है चार किलोमेटर ठीक है चार किलोमेटर की दूरी तैक करता है इसके बाद बेग पस्चिम की और अब जब मैं यहां पर खड़ा हूँ तो मेरा पस्चिम कहा आया दूसरी साइड में आया अब मैं अपनी location जो है बदल रहा हूँ जानि की अब मैं इस साइड को हो गया ठीक है प्यारे बच्चो कितना चला मुड़ कर दस किलोमेटर जाता हूँ यानि की पस्चिम की और दस किलोमेटर गया इसके पस्चात भी अब जब यहाँ पहुंच गया दक्षिन की और जब मैं यहां पर पहुंच मैं ऐसे जा रहा हूँ अब मेरा दक्षिन इस साइड को जाएगा किस साइड को जाएगा दूसरी साइड को ठीक है दक्षिन कहा को आया यहां को दक्षिन की ओर मुड़ कर 5 km जाता हूँ अंत में फिर क्या करता हूँ अंत मैं पूरव दिशा की और मुड़ता हूँ जब मैं इस साइड हूँ तो मेरा पूरव जो हो इस साइड आएगा इस साइड को यानि कि पूरव की और मुड़ता हूँ ये आ गया मेरा पूरव ठीक है अंत मैं पूरव की और मुड़कर 10 किलोमेटर जा हूँ उस दिशा में हूँ तो अब मेरा घर कहाँ पर है ठीक है अब मेरे किस दिशा की तरफ है अब मैं इस साइड हूँ तो मेरा घर तो इस साइड है तो यह है मेरी कौन सी दिशा आजाएगी यूँ करके समझ दिजिए यहाँ पर दस चला गया तो अब मेरा घर कहां पर आया, उपर के जाए, यानि कि इस साइड को, ये कौन सी दिशाई, दक्षिन की तरफ, यानि कि दक्षिन जो है, वो इसका सही अंसर रहेगा, South, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए, दक्षिन इसका सही अंसर रहेगा, अगला question है, बहुत अच्छा question आई है, ऐसे questions आ सकते हैं, पांच श्रमिक, दस दिन में अठारा सो रुपय कमाते हैं, बहुत ही सिंपल है, MDH formula बोलते हैं, पंदरा श्रमिक, साथ दिन में कितने कमाएंगे, क्या बोला है, पांच आदमी, दस दिन में, अठारा सो रुपया कमाते हैं, तो पंदरा आदमी, साथ दिन में, कितने रुपय कमाएंगे, यानिकि इनका वर्क निकालना है, बस, 0 से 0 गया, 5 से 5 सी ती अख prefांदरा सती ती ते 21, तो W2 is equal to 21, गुंआ 180, तो W2 is equal to 18, जीरो यहा आगया, 21 को 18 से गुणा कर लो 8 यह आ गया 8 दिनिसे वड़ा 17 2, 1, 3 378 3780 B option B option जो है वो इसकी सही option रहेगी तो इस परकार से यह questions हो रहे हैं MDH formula कोई किसी का कोई question है अपर हैं बहुत simple मेरे प्यारे बच्चो तो इस परकार से यह questions आपके आते हैं पेपरों में यह रहा 3780 एक लकड़ी के कठे को 10 बराबर भागों में काटे जाने पर कितने समय लगेगा यदि एक भाग काटने में 2 मिनिट लगते हैं ठीक है अगर एक को 2 मिनिट लग रहे हैं ठीक है तो 10 को कितना समय लगेगा बहुत ही सिंपल है जल्दी से अपना-पना अंसर ट्राय कर सकते हैं ठीक है देखिए अब एक को काटने टा एक के बाद दूसरा आएगा तितीसरा, चौथा पांचमा, छेमा सातमा आठमा नौमा और एदसमा तो अब यहां पर देखिए दो मिनट यहां पर लगाए उसने दो यहां लगाए क्योंकि एक दो यहां लगाए दो यहां दो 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 और यह दो तो गिनिये दो, दो, चार, पांच, छे, सात, आठ, नो, दस, ग्यार, बारा, तेरह, चौदा, पंदा, सोला, सत्रा, अठ्रा अब इसके आगे क्यों नहीं लगाए वो आटोमेटिक खुद बन जाना था तो इसलिए इसके अठारा मिनट लगने थे बस यह सिंपल सा सवाल अठारा मिनट तो यह थे आपके दो हजार बारा के पुरे सवाल जो मैं लेकर आया इसका अगर पीडिएफ चाहिए बेटा तो आप एप्लिकेशन हमारी डाउनलोड करिए एप्लिकेशन में हमारी फ्री क्लासिस में जाहिएगा आपको यहां पर प्राप्ट होगा यह पीडिएफ और वहां से आप जो है इसको पढ़िए साथ में त्यारी करिए कोई प्राप्लम आती है तो कॉल करिए और मेरे साथ बने रहिए पटवारी प्रिक्षा के लिए हिमाचल परदेश की और इसी के मौक टेस्ट सेरिज लेने है तो आप हमारे साथ कॉंटेक्ट करिए तब तक कर लिए बने रहिएगा विजयपत एजुकेशन की गौर्वर्मेंट इंग्जाम प्रेपरेशन एप के साथ जै हिंद जै भारत